नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका bhojpuri now में। video में बात करने वाले हैं हम किसी Bhojpuri film नहीं बल्कि हिंदी film jayeshbhai jordaar के बारे में, जिसमें आपको ranveer Singh, Sahlini Pandey, Boman Irani, रत्ना पाठक जैसे कई सारे मंझे हुए कलाकार नजर आने वाले हैं। film का trailer अभी कुछ देर पहले यश राज फिल्म्स के यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया जा चुका है या फिर कहीं की रिलीज़ किया जा चुका है। trailer को देखने के बाद इस Bhojpuri film की कहानी क्या समझ में आती है, कहानी में कितना दम लगता है, परफॉर्मेंसेस कैसी हैं सभी कलाकारों की, इसके बारे में आगे बात करेंगे और ये भी बताएंगे कि trailer को देखने के बाद इस film को देखने के लिए एक्साइटमेंट बनती है या फिर नहीं बनती है। पर आगे इन सभी बातों को करने से पहले अगर अब तक आपने हमारे चैनल bhojpuri now को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन नहीं दबाया है तो फटाफट बेल आइकन भी दबा दे ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, jayeshbhai jordaar की सबसे पहले कहानी के बारे में बात कर लेते हैं जो कि trailer को देखने के बाद समझ में आती है। इस film की कहानी दोस्तों गुजरात के एक छोटे से गांव पर आधारित है, जहां पर इस गांव के जो सरपंच हैं उसका किरदार निभाते हुए नजर आ रहे हैं बोमन ईरानी और उनके बेटे का किरदार निभाते हुए नजर आ रहे हैं ranveer Singh. अब होता यह है दोस्तों कि बोमन ईरानी का जो किरदार है, जो कि सरपंच है उस गांव का, वो लड़कियों को उतना इम्पोर्टेंस नहीं देता है जितना कि वो लड़कों को देता है। trailer के स्टार्ट में ही एक सीन है जहां पर एक लड़की उसके साथ किस तरीके से लड़के शराब पीकर गंदा व्यवहार करते हैं, उसे छेड़ते हैं, उसके बारे में जब वो शिकायत करती है तो जो सरपंच है वो काफ़ी ऊट-पटांग बातें करता है और लड़कियों को नहीं बल्कि लड़कों को डिफेंड करने लगता है एक तरीके से। और ये देखकर जो, अ, बोमन ईरानी के किरदार का जो पुत्र है, यानी कि सरपंच का जो पुत्र है, यानी कि ranveer Singh का जो किरदार है, वो काफ़ी हैरत में पड़ जाता है। और हैरत में इसलिए पड़ जाता है क्योंकि उसके पिता के बाद उसे ही उस गांव का सरपंच बनना है, पर उसके बाद उस गांव का सरपंच कौन बनेगा। और हाँ, यहाँ पर कंडीशन अप्लाइड है कि बेटी जो है वो सरपंच नहीं बन सकती, बेटा ही यानी कि पुत्र ही उस गांव का सरपंच बनेगा, यानी कि कोई मेल होगा, पुरुष होगा तो ही वो उस गांव का सरपंच बनेगा। और इसी बात को लेकर सारी लड़ाई इस film में दिखाई गई है, जहां पर किस तरीके से गांव के सरपंच जिसका किरदार निभा रहे हैं बोमन ईरानी, वो लगातार अपने बेटे पर प्रेशर बनाते हैं कि बेटा ही होगा, क्योंकि पहली जो संतान होती है जयेश भाई की, वो एक लड़की होती है और दूसरी जो संतान है वो उम्मीद कर रहे होते हैं सब कि लड़का होगा, पर वो भी लड़की ही होती है। और उस लड़की को बचाने के लिए जो कि अभी तक जन्म नहीं ली है, उसे बचाने के लिए किस तरीके से एक पिता, एक बहन, एक माँ लड़ जाते हैं पूरे संसार से, उस गांव से जो कि लड़कियों को आगे बढ़ाने के लिए ज़रा सा भी प्रयत्न नहीं करता। ये होने वाली है इस film की कहानी, इसका नाम है jayeshbhai jordaar। अब दोस्तों देखना ये होगा कि जब इस film को रिलीज़ किया जाता है सिनेमा हॉल में, यानी कि तेरह मई को इस film को रिलीज़ किया जाएगा, तो किस तरीके का रिस्पांस मिलता है। कहानी और स्टोरी लाइन और जो मैसेज है वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, प्यारा है और मोटिवेटिंग है दोस्तों। सिखाता है हमें लड़की और लड़कियों में कोई भी भेदभाव नहीं करना चाहिए। वही दोस्तों film के trailer को अगर अब तक आपने नहीं देखा है तो जल्दी जाइए यशराज फिल्म्स के यूट्यूब चैनल पर और इस film के trailer को एक बार ज़रूर देखिए। अगर देख लिया है तो आपको कैसा लगा trailer कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। video अगर पसंद आया है और आप चाहते हैं कि हम इसी तरह हिंदी फिल्मों के भी trailer रिव्यू आप तक लेकर आएँ तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी राय बताएं और इस video पर लाइक और शेयर की जो प्रक्रिया होती है वो ज़रूर निभाएं। मिलते हैं दूसरे video में, तब तक के लिए देखते रहें bhojpuri now.